जुड़ी जीवन की तुमसे जो, कभी वो आस ना तूटे, किसी भी हाल में मेरी, कभी अरदास ना तूटे, जुड़ी जीवन की तुमसे जो, कभी वो आस ना तूटे, किसी भी हाल में मेरी, कभी अरदास ना तूटे, दिखाया रास ताप तक तो आगे भी दिखाओगे, दिखाया रास, तब तक तो आगे भी दिखाओगे मेरे इश्वर मेरे भगवन मेरे इश्वर मेरे भगवन मेरा विश्वास ना तूटे मेरे इश्वर मेरे भगवन मेरा विश्वास ना तूटे मेरे इश्वर, मेरे भगवन, मेरा विश्वास ना तूठे आप इतना अच्छा सुन रहे हैं, कि मेरा मन है, कि चार पंग्तियां और सुनौँगे यदि आपकी अनुमती हो, चाहते हैं तो आज ये मान के चलिए कि अनामी का बोल रही है और आपके दिल की बात है, जो सीधे गुरुदेव तक पहुँच रही है क्या बात है, सुनें जो कानों तक नहीं पहुचे, वही अलफाज मत होना जो कानों तक नहीं पहुचे, वही अलफाज मत होना जिसे दिल जान ना पाए, कभी वो राज मत होना है मुम्किन गलतियों से गलतियों काफी तो हो जाना मुझे तुम कुछ भी कह लेना मगर नाराज मत होना मुझे तुम कुछ भी कह लेना मगर नाराज मत होना और कैसे हैं? मैंने इतने बाहर सुना, हम सब ने इतने बाहर सुना एक बात हम में विश्मास भरने की जो गुरुदेव करते हैं मैं क्यों इस बात को कह रही हूँ? इस समय, इस दोर में कोई तो ऐसा हो जो हमें ये बताए कि तुम क्या हो और वो बताते हैं कि तुम क्या हो और हम क्या है सुने अगर, एक स्वाब इमान जिसे वो कहते हैं अपने साथ रखो अगर तुम भी नहीं हम से तो फिर हम भी नहीं तुम से कोई चौथी पंक्ति आने दीजिए कोई ये सिखाया जाता है ये हमें बताया जाता है ये हमारे आत्म विश्वास हमारे आत्म सम्मान और हमें उस ईश्वर से जुड़ने का जिसकी हम खुद करती है ये वो बल है जो हमें दिया जाता है कि अगर तुम भी नहीं हमसे तो फिर हम भी नहीं तुमसे कोई खुशियां नहीं तुमसे जो कुछ है केवल उससे है कोई खुशियां नहीं तुमसे कोई घंभी नहीं तुमसे यदि कोई आपके स्वाब इमान को ठेस पहुंचाए तो ये कह दो हुनर से कद को अपने खुद बढ़ाना जानते हैं हम हुनर से कद को अपने खुद बढ़ाना जानते हैं हम जयादा तो नहीं तुमसे मगर कम भी नहीं तुमसे जयादा तो नहीं तुमसे योगेश जी मैंने आपकी हर बात सुनी मतलब नहीं जय सोच रहे कि हम जैसे बुंदेल खंड़ी के नहीं होवे हमें खुद आउत जा कैबों के ठटरी बांदे हैं कि ऐसे जादा गर रहा हो जिनो उन्दन घाई फीचते हैं भई जिका सोच रहते हैं से कुरू लगा के भग ले हम नहीं पकर पे हाँ तो सुन लो दादा क्या है सत्य सनातन जो इस मंच से जाना मैं उस गीत को आपके बीच रखना चाहती हूँ सुर के साथ मैं ट्रेक के साथ गुरुदेर से अनुमती लेती हूँ और मैं ट्रेक के साथ उस गीत को परफॉर्म करना चाहती हूँ अभी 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 मैं बता दूँगी बता दूँगी अति उत्साह में है ये भी ये हप्पु जी का कमाल है कई बार अति उत्साह में हो जाते हैं शुरू से कर देना जी मैं पहुचती हूँ यहां से बताया जाता है क्या है सत्सनातन जिसे कभी टेंगू मलेरिया कह दिया जाता है क्या है परम सत्दा से संचालित ये शासन मित नहीं सकता मैं गुरुदेव का भी मन मांगती हूँ और क्योंकि मैं कविताओं को तीर्थ कराने आई हूँ इसलिए मेरा मन है कि उनका मन भी मुझे तक पहुँचे सुनिएगा लोग कहते हैं अनामी का आप इतना अच्छा गालेते हो कई बार कटू हो जाते हो क्यों कारण बताती हो कि बात में कुछ बात हो वो बात होनी चाहिए क्यों कटू होना चाहती हूँ और क्यों कटू होते हैं हम लोग कि बात में कुछ बात हो वो बात होनी चाहिए जीत होनी चाहिए या मात होनी चाहिए और पीठ पीछे कुछ भी कहना तो बहुत आसान है सामने से कह सको औकात होनी चाहिए सामने से कह सको औकात होनी चाहिए तब ये चार पंक्तियां कहती हूँ क्या है सनातन और अब चाहती हूँ कि आप झूमे और मेरी इस बात का समर्थन करें कि परम सत्ता से संचालत ये शासन मिट नहीं सकता अमरता दे मनुच्थता को वो दर्शन मिट नहीं सकता न जाने मिट गए कितने मिटाने का लिए सपना अमर है जो युगों से वो सनातन मिट नहीं सकता अमर है जो युगों से वो सनातन मिट नहीं सकता क्योंकि समाहित प्रेम हो जाए कहां फिर बैर उटते हैं जहां हो रासते तेरे वही को बैर उठते हैं यह सचाई की ताकत है हो गहराई भले कितनी लिखा हो राम का जो नाम पत्थर दैर उठते है कैसा दरश रहा होगा जब भगवान श्री राम के प्रतिष्ठा का समय था उनके मंदर के निर्मान के बाद वो 22 तारीक का समय था मैं चाहती हूँ मैं गीत के साथ अपनी आवाज भी साथ में दूँगी उसके साथ ही आप गुनगुनाओंगी भी और मैं चाहती हूँ इसको आप भी जूमे और जूम कर सुनें और उस द्रश्य को याद करें वो द्रश्य भगवान श्री राम के इस प्रकार से सिंगहासन पर विराजमान हुए अब मैं चाहती हूँ कि उस गीत को लगा दिया जाए मैं चाहती हूँ कि दूसरा गीत जिस गीत को गुरुदेव मैं आशी आपसे अनुमती मांगी तो बहुत छोटा सा और ज्ञान वापी का गीत है और मेरा मन है कि वो गीत इस मंच पर तीर्थ करे तो आपकी एक बार अनुमती मिल जाए मैं केवल उसका पहला एक बंद मैं चाहती हूँ कि यहाँ पर हो और क्योंकि इस मंच से भगवान श्चिव के लिए ग्यान वापी के लिए हम सब ने कहीं न कहीं अपनी मननत मांगी है तो मैं इस गीत के माध्यम से उस मननत को पूरा करना चाहती हूँ आप सब जूमने के लिए तयार हो और ग्यान वापी गीत को एक बार चला दीजिए सब से लास्ट में राम भक्त ही राज करेगा दिल्ली के सिंगासन पर वो कोई भी हो सकता है कितने लोग हैं जो सुनना चाहते हैं और से कह करके मैं जाती हूँ सब जूमिएगा लास्ट में उसको लगा दीजिए और हम सब एक प्रार्थना करते हैं कि सत्य सनातन की छाया हो शासन पर भारत में संकल्प ले कि केवल और केवल सत्य सनातन हो और उसी सत्य सनातन की हम रक्षा करें, उसकी पूजा करें उसे माने उसे जाने इसे चला दीज़ो एक भोली भाली सी सूरत में भगवानों मिला है और जो लोग यहां बैठे हैं वो धन्य है इस बात का प्रमान ये है कि भरी जोली सदा मेरी मिला सौगात से ज्यादा क्या सच है या नहीं तो सुने भरी जोली सदा मेरी मिला सौगात से ज्यादा सुनहरे दिन से ज्यादा और सुहानी रात से ज्यादा सुनहरे दिन से ज्यादा और सुहानी रात से ज्यादा मेरे इश्वर तिरा आभार बारंबार करती हूँ मुझे हर दम दिया तूने मेरी आउकात से ज्यादा मुझे हर दम दिया तूने मेरी आउकात से ज्यादा जहां पर सच दया समान और इमान रहता है वहीं जाकर के तीनों लोक का भगवान रहता है वहीं जाकर के तीनों लोक का भगवान रहता है अगर तूने निकाला है किसी के पाओ का काटा रुकें और चौथी पंती सही लगें तब आपका मन मांगती हूँ कि अगर तूने निकाला है किसी के पाओ का काटा तो ये तेहे तिरे दिल में कोई इनसान रहता है